हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे asexual reproduction in plants. Asexual reproduction in plants पढ़ने के पहले हम आपको ये बता दें कि रिप्रोडक्शन क्या होता है। रिप्रोडक्शन जो है वो दो वर्ड से मिलके बना है, री और प्रोडक्शन। री का मतलब होता है दोबारा और प्रोडक्शन का मतलब होता है किसी चीज़ को प्रोड्यूस करना। तो रिप्रोडक्शन क्या है? रिप्रोडक्शन एक प्रोसेस है जिससे क्या होता है, लिविंग बीइंग्स या लिविंग ऑर्गेनिज्म जो होते हैं अपने जैसे ही दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। तो what is reproduction? Reproduction is a process by which living organism give rise to the young ones और living being of their own kind. ठीक है, जैसे कुत्ता कुत्ता को जन्म देगा, बिल्ली बिल्ली को जन्म देगी, गाय गाय को जन्म देगी और ह्यूमंस ह्यूमन को जन्म देंगे। ठीक है, तो अब ये रिप्रोडक्शन का ज़रूरत क्यों है? क्यों हम लोग ए, मतलब कोई भी ऑर्गेनिज्म अपने जैसा ही दूसरा ऑर्गेनिज्म को जन्म देता है? रिप्रोडक्शन इसलिए ज़रूरी है ताकि उसके स्पीशीज़ का कंटिन्यूएशन हो सके। तो reproduction is the mean of continuation of species. Species को आगे बढ़ाने के लिए, अपना नंबर को कंटिन्यू करने के लिए ऑर्गेनिज्म जो है वो क्या करते हैं, रिप्रोड्यूस करते हैं। ठीक है, अब रिप्रोडक्शन जो है वो दो तरीके से हो सकता है, एक है आपका Asexual reproduction और दूसरा है सेक्सुअल reproduction. Asexual reproduction में सिंगल पेरेंट से ही क्या होता है, न्यू इंडिविजुअल जो है वो ग्रो कर जाता है और इसमें कोई भी फ्यूजन ऑफ गैमेट्स नहीं होता है। ठीक है, तो ये Asexual reproduction है। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में टू पेरेंट्स का ज़रूरत होता है, one male and one female to, to produce a new individual. दो पेरेंट्स का ज़रूरत होगा जिससे कि एक नया इंडिविजुअल बनेगा। इसमें क्या होता है, जो गैमेट्स होते हैं उनका क्या होता है, फ्यूजन होता है। ठीक है, तो इस वीडियो में हम सिर्फ Asexual reproduction in plants को ही डिस्कस करेंगे। तो प्लांट्स में Asexual reproduction जो है वो सिक्स तरीके से हो सकते हैं, जैसे कि binary fission, budding, fragmentation, spore formation, regeneration and vegetative propagation. ये छह मेथड से प्लांट जो है Asexual reproduction करता है। तो सबसे पहले बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन में क्या होता है कि एक सिंगल सेल से ही दो नए इंडिविजुअल का जन्म होता है, उसको हम बोलते हैं बाइनरी फिशन। बाइनरी वर्ड का ही मतलब होता है दो और फिशन का मतलब होता है टूटना। तो बाइनरी फिशन में एक सेल टूट के दो नए सेल्स बन जाता है जो कि आगे ग्रो करके दो नए इंडिविजुअल्स बन जाते हैं, उसको हम बोलते हैं बाइनरी फिशन। बाइनरी फिशन हम बैक्टीरिया में ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसमें देखिए एक पेरेंट सेल है जो थोड़ा सा बड़ा होता है, सेल इलोंगेशन होता है, उसका न्यूक्लियस दो पार्ट में डिवाइड होता है, देन उसका पूरा साइटोप्लाज्म ही दो पार्ट में डिवाइड होके सेल अपने आप दो पार्ट में डिवाइड होके दो नए इंडिविजुअल सेल्स बना लेता है, ठीक है। और ये इंडिविजुअल सेल्स आगे ग्रो करके दो नए ऑर्गेनिज्म बन जाते हैं। तो क्योंकि इसमें एक सेल से दो सेल और दो नए ऑर्गेनिज्म बने हैं, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, बाइनरी फिशन। उसके बाद है नेक्स्ट टाइप है बर्डिंग। बर्डिंग जो है वो हम लोग ईस्ट में देख सकते हैं। इसमें क्या होता है कि एक सेल के ऊपर न्यूक्लियस डिवाइड करके छोटा सा एक बल्ब लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं बर्ड। क्या बोलते हैं? बर्ड। और ये बर्ड जो है आगे जाके डेवलप करता है और थोड़ा थोड़ा डिटैच हो जाता है उस पर्टिकुलर सेल से जिससे वो बना है, उससे वो अलग हो जाता है और बाद में फुल्ली ग्रो करके एक नया सेल बन जाता है और इसको हम क्या बोलते हैं, बर्डिंग, ठीक है। ये हम ईस्ट में ऑब्जर्व कर सकते हैं। उसके बाद है नेक्स्ट प्रोसेस है फ्रैगमेंटेशन। फ्रैगमेंटेशन में क्या होता है कि इसमें जो है कि कोई भी इंडिविजुअल जो है उसके बॉडी का एक एक फ्रैगमेंट से एक एक नया ऑर्गेनिज्म बन जाता है, इसको हम बोलते हैं फ्रैगमेंटेशन। इस वर्ड से ही समझ में आ रहा है, फ्रैगमेंट का मतलब होता है टुकड़ा। अगर किसी भी इंडिविजुअल के बॉडी का एक टुकड़ा, दो तीन टुकड़ा कर देते हैं, उसका हर एक टुकड़ा जो है नए इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म में डेवलप कर जाएगा, तो उसको हम क्या बोलेंगे, फ्रैगमेंटेशन। ये आप स्पाइरोगायरा में देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है रीजनरेशन। रीजनरेशन वर्ड से ही समझ में आ रहा है दोबारा जनरेट हो जाना, ठीक है। प्लांट के किसी भी पार्ट से दोबारा एक नया प्लांट का जनरेशन हो जाना, या उसके कोई भी पार्ट को अगर हम निकाल लिया और उससे बाकी सारे और पार्ट जो है वो वापस जनरेट होके वो एक नया प्लांट बन जाता है, तो उसको हम बोलते हैं रीजनरेशन। जैसा कि आप डायग्राम में देख भी सकते हैं कि यहाँ पे देखिए एक प्लांट का छोटा सा स्टेम निकाला गया है, दो अलग अलग पार्ट छोटे छोटे स्टेम्स निकाले गए और दोनों को इंडिविजुअली उगाया गया, तो दोनों में ही रूट स्टेम्स जो है वो वापस लीव्स वगैरह जो है वो उग गए। तो ये है रीजनरेशन। रीजनरेशन का मतलब होता है कि the ability of a living organism to repair themselves to grow lost part, ठीक है। जो पार्ट लॉस्ट हो गया है उसको वापस से रीजनरेट कर लेना, ठीक है, उसको बोलते हैं रीजनरेशन, ठीक। उसके बाद है स्पोर फॉर्मेशन। स्पोर फॉर्मेशन में क्या होता है कि कुछ फंगी और बैक्टीरिया और कुछ मॉसेज वगैरह जो हैं वो स्पोर फॉर्मेशन के थ्रू अपना नंबर्स बढ़ाते हैं। इनमें क्या होता है कि छोटा सा एक स्ट्रक्चर है जिसका नाम है स्पोरेंजियम। स्पोरेंजियम में क्या होता है, छोटे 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 स्पोर्स दाना बनता है, ठीक है। ये स्पोर्स बिखर जाते हैं बाद में और हर एक स्पोर से क्या होता है, एक नया इंडिविजुअल का जन्म होता है, तो इसको हम बोलते हैं स्पोर फॉर्मेशन, ठीक है।
उसके बाद है वेजिटेटिव प्रोपगेशन। वेजिटेटिव प्रोपगेशन का मतलब होता है कि वेजिटेटिव पार्ट से प्रोपगेट करना, मतलब अपना नंबर्स बढ़ाना, उसको बोला जाता है वेजिटेटिव प्रोपगेशन। वेजिटेटिव पार्ट क्या हो गए? देखिए रिप्रोडक्टिव पार्ट क्या होते हैं, जिससे रिप्रोडक्शन होता है। तो फ्लावर जो है वो एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, तो फ्लावर को छोड़ के बाकी जो भी पार्ट्स हैं प्लांट के, जैसे कि रूट है, स्टेम है, लीव्स है, ये सब सारे जो हैं वो वेजिटेटिव पार्ट हैं, ठीक है। तो ये रूट, स्टेम और लीव से जब हम लोग का प्लांट जो है प्रोपगेट करता है, मतलब अपना नंबर्स बढ़ाता है, तो उसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन। तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन तीन तरीके से हो सकता है। एक है vegetative propagation by roots, vegetative propagation by stem, vegetative propagation by leaves, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे vegetative propagation by roots. Root से कैसे वेजिटेटिव प्रोपगेशन होता है। कुछ प्लांट्स में क्या होते हैं, रूट्स जो होते हैं वो अपने आप क्या होते हैं, उसमें से रूट्स जो हैं वो अलग-अलग टूट जाते हैं और उस वो रूट्स को अगर आप तोड़ के किसी नई जगह लगा देंगे तो उससे एक नया प्लांट उग जाता है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय रूट। जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे सोलेन रूट्स है, इन रूट्स को आप तोड़ के अलग-अलग जगह लगा देंगे तो इससे एक नया नया प्लांट्स उग जाएगा। तो इसको हम बोलते हैं vegetative propagation by roots. Vegetative propagation by stem, stem के थ्रू वेजिटेटिवली प्रोपगेट करना कैसे? देखिए यहाँ पे जो डायग्राम है उसमें देखिए कि प्लांट्स का एक स्टेम आगे निकला है और वो स्टेम बढ़ के अपने आप उसमें से देखिए रूट्स निकल के प्लांट जो है वो अटैच हो गया है सॉइल से। इस तरीके से ये स्टेम और आगे बढ़ेगा, वहाँ पे अपने आप रूट्स निकल जाएंगे सॉइल के कांटेक्ट में आते ही और वो एक नया प्लांट बन जाएगा। तो इस तरीके से प्लांट जो है स्टेम से क्या करता है, प्रोपगेट कर रहा है, अपना नंबर्स बढ़ा रहा है, तो इसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय स्टेम। उसके बाद है वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय लीव्स। इसमें क्या होता है कि बहुत सारे ऐसे प्लांट्स होते हैं, जैसे कि आप ले लीजिए ब्रायोफाइलम या बेगोनिया, उनमें क्या होता है लीव्स के मार्जिन्स पे छोटे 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 क्या होते हैं प्लांटलेट उगाते हैं। ये प्लांटलेट जब हल्के से डेवलप हो जाते हैं तो ये उससे डिटैच लीव से, मेन लीव से डिटैच होके सॉइल के कांटेक्ट में आते हैं और एक नया प्लांट उगा लेते हैं, नया प्लांट के रूप में वो उग जाते हैं, डेवलप हो जाते हैं। तो इसको हम बोलते हैं वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय लीव्स, ठीक है। तो वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय रूट्स जो है वो स्वीट पोटैटो, दालिया, एस्पेरेगस ये सब में देखने को मिलेगा। वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय स्टेम जो है वो हमें पोटैटो, जिंजर, स्ट्रॉबेरी ये सब में देखने को मिलेगा। और वेजिटेटिव प्रोपगेशन बाय लीव्स जो है वो हमें ब्रायोफाइलम, बेगोनिया ये सब में देखने को मिलेगा। वेजिटेटिव प्रोपगेशन का एडवांटेजेस क्या है, क्या फ़ायदा है? वेजिटेटिव प्रोपगेशन का ये फ़ायदा है कि ये एक इजी रैपिड प्रोसेस है, बहुत जल्दी हो जाता है और इससे सीडलेस प्लांट, जिन प्लांट की सीड ही नहीं होती है तो उसको हम कैसे उगाएंगे, तो सीडलेस प्लांट्स भी जो होते हैं वो इससे क्या हो जाते हैं, आसानी से उग जाते हैं, ठीक है। तो thank you for today.
Sexual reproduction in plant मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगी। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.